मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D naam के जातक एवं E naam के जातक यदि शादी करते हैं तो इनका वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक में से एक जातक पृथ्वी तत्व होते हैं एवं एक जातक जल तत्व होते हैं, जिसके कारण इन दोनों के बीच में जो संयोजन होता है वह संयोजन बहुत ज़्यादा अद्भुत होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक एक दूसरे के ऊपर में बहुत ज़्यादा निर्भर होते हैं। इसके अलावा इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा भावनात्मक होते हैं। इस नाम के दोनों लोग छोटी मोटी बातों पे बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के जातक एक दूसरे के साथ में गहराई के साथ जुड़े होते हैं, जिसके कारण इन दोनों का आपसी संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। मित्रों, D naam के लोगों के व्यवहार से, इस नाम के लोगों के मूड से E naam के जातक बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, जिसके कारण E naam के जातक D naam के लोगों के प्रति अपनी रुझान बहुत ज़्यादा दिखाते हैं। लेकिन मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों में से कोई एक जातक अपने संबंध के प्रति बहुत ज़्यादा लापरवाही करेगा, जिसके कारण आप दोनों को अपने आपसी संबंध में परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, इस नाम के दोनों लोगों की रुचि बहुत ज़्यादा एक समान होती है। इसके अलावा इन दोनों का व्यवहार लगभग एक समान होता है। मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा सामाजिक होते हैं एवं सामाजिक होने के अलावा इस नाम के दोनों जातक एक दूसरे से प्रेम बहुत ज़्यादा करते हैं। मित्रों, D naam के जातक एवं E naam के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। धन्यवाद।